हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा टाटा टियागो के बारे में। बहुत सारे लोग जो है ये पूछ रहे हैं कि कौन सी वेरिएंट लेनी चाहिए, कौन सी variant value for money variant है टाटा टियागो की। तो मैं आज इसी के बारे में आपसे बात करने वाला हूं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा टाटा टियागो की वेरिएंट के बारे में। तो यहाँ पे आपको चार वेरिएंट दी जाती है टाटा टियागो की तरफ से, जो आपको बी एस सिक्स में मिलती है, X E, X T, X Z और एक्स जेड प्लस, जो कि आपको सिंगल टोन और डुअल टोन में भी मिल जाती है, वो आपके ऊपर है। तो यहाँ पे आपको चार वेरिएंट मिलती है। तो चारों वेरिएंट के बारे में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि कौन से वेरिएंट में लगभग आपको क्या मिल जाती है। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा सेफ्टी फीचर्स के बारे में। तो टाटा टियागो ग्लोबल एनकेप की तरफ से फोर स्टार रेटिंग के साथ आई हुई है, आपको भी मालूम होगा। और यहाँ पे सेफ्टी फीचर्स आपको स्टैंडर्ड दिए जाते हैं, जो कि dual airbag, E B S, A B D, C S C और आपको सेंसर भी आपको स्टैंडर्ड मिलते हैं, जो कि सभी मॉडलों में आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा एक्स ई वेरिएंट की, जो कि यहाँ की जो टाटा टियागो है इसकी बेस मॉडल की वेरिएंट है। तो यहाँ पे आप अगर देखें तो एक्स ई वेरिएंट में आपको बहुत कुछ नहीं दी जाती है। यूँ कहें तो आपको जो बेस मॉडल होती है उसमें कोई भी कंपनी जो है सिर्फ आपको कार देती है और उसका एक डिजाइन दे देती है, इंजन आपको दे देती है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें जो है वो मिसिंग होती है। जैसे कि मैं आपको टाटा टियागो में बात करना चाहूँगा तो यहाँ पे आपको म्यूजिक सिस्टम नहीं दिया जाता है। म्यूजिक सिस्टम नहीं देने के साथ साथ आपको बात करें तो यहाँ पे आपको चारों पावर विंडो के कंट्रोल भी नहीं मिलते हैं, सिर्फ फ्रंट के दो पावर विंडो के कंट्रोल मिलते हैं, बाकी पीछे की जो पावर विंडो है डोर के वो आपको नॉर्मल दिए जाते हैं। और यहाँ पे अगर आप बात करें तो म्यूजिक सिस्टम तो आपको इसमें नहीं मिलती। अगर आप कहीं से भी मार्केट से भी म्यूजिक सिस्टम लगवाते हैं तो आपको जो टाटा टियागो में आपको हार्मन की म्यूजिक सिस्टम मिलती है वो आपको कहीं पे नहीं मिलने वाली है। दूसरी चीज़, यहाँ पे आपको फोर्टीन इंच के टायर मिलते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे व्हील कवर भी नहीं दिया जाता है। तो ये चीज़ें हैं जो कि आपको बेस मॉडल में नहीं दी जाती है। और यहाँ पे बहुत सारे एलिमेंट्स जो है क्रोम इंसर्ट वगैरह भी आपको जगह जगह पे नहीं दिए जाते हैं, जो कि आपको एक अधूरा सा महसूस होता है। यानी कि अगर आप बेस मॉडल खरीदना चाहते हैं तो इसमें आपको अलग से भी बहुत सारे एसेसरीज लगवाने पड़ते हैं, तो आप बेस वेरिएंट को नहीं लें मेरे हिसाब से। और अगली जो आती है वो है एक्सटी वेरिएंट, जो कि मेरे हिसाब से वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट ये बन जाती है, क्योंकि एक्सटी वेरिएंट में आप देखें तो यहाँ पे आपको म्यूजिक सिस्टम भी दे दिया जाता है। दूसरी चीज़ यहाँ पर आप अगर देखें तो आपको चारों पावर विंडो के कंट्रोल आपको मिल जाते हैं। और यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको यहाँ पे व्हील कवर दिया जाता है। हालांकि यहाँ पे आपको टायर जो है 14 इंच के ही दिए जाते हैं, लेकिन आपको व्हील कवर भी प्रोवाइड इसमें किया जाता है। एक्सटी वेरिएंट में आपको जो फोग लैंप है वो आपको नहीं दिए जाते हैं, क्योंकि टाटा टियागो में आपको फोग लैंप जो है एक्सजेड और एक्सजेड प्लस वेरिएंट में दिए जाते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से ये इसीलिए वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है क्योंकि इसमें आपको day and night I R B M मिल जाते हैं। प्लस अगर आप देखें यहाँ पे तो आपको ओ आर बी एम में ही आपको ब्लिंकर मिल जाते हैं, यानी कि इंडिकेटर मिल जाते हैं यहाँ पे। इसीलिए मैं इस वेरिएंट को वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आप इसको तुलना करें एक्सजेड वेरिएंट से तो एक्सजेड वेरिएंट में अगर आप देखें तो वहाँ पे आपको एक बड़ा सा टच स्क्रीन दिया जाता है, लेकिन अगर आप यहाँ पे बात करें तो आपको पार्किंग कैमरा नहीं दिया जाता है। हालांकि एक्सटी वेरिएंट में भी आपको पार्किंग सेंसर दे दिए जाते हैं, पार्किंग सेंसर आपको एक्स ई वेरिएंट में भी आपको मिल जाते हैं। आप देखें तो यहाँ पे एक्सजेड वेरिएंट में आपको मिल जाते हैं फोग लैंप, जो कि एक्सटी वेरिएंट में नहीं मिलती है। और अगर आप बात करें तो स्टीयरिंग में आपको कंट्रोल्स मिल जाते हैं एक्सजेड वेरिएंट में, जो कि आपको एक्सटी वेरिएंट में नहीं दिए जाते हैं। तो ये तीन चार चीजें जो हैं वो आपको एक्सटी वेरिएंट में नहीं मिलते हैं एक्सजेड वेरिएंट के मुकाबले। आप यहाँ पे देखें तो एक्सजेड वेरिएंट में भी आपको एलॉय व्हील नहीं दिए जाते हैं, तो एक्सटी वेरिएंट में भी आपको एलॉय व्हील नहीं मिलते हैं। और यहाँ पे अगर आप एसी की बात करें तो आप एक्सटी में आपको मैनुअल एसी दी जाती है, जो कि आपको एक्सजेड वेरिएंट में भी मैनुअल एसी ही दी जाती है। तो इस ढंग से अगर आप देखें तो एक्सटी वेरिएंट जो है एक्सजेड वेरिएंट से मुझे ज़्यादा अच्छी और वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट लगती है, क्योंकि आप यहाँ पे देखें तो प्राइस का डिफरेंस अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको लगभग फिफ्टी थाउजेंड के आसपास आपकी प्राइस की डिफरेंस आती है। और आपको इसमें से अगर आप देखें तो आपको कम क्या चीज़ मिलती है, अगर आप एक्सटी वेरिएंट को लेते हैं तो आपको स्टीयरिंग में कोई कंट्रोल नहीं मिलता है, आपको यहाँ पे बड़ा सा एक टच स्क्रीन नहीं मिलता है, जो कि आपको एक्सटी वेरिएंट लेते हैं तो उसमें आपको नॉर्मल जो है आपको म्यूजिक सिस्टम दिया जाता है। हालांकि इसमें आपको फोर स्पीकर का ही म्यूजिक सिस्टम मिलता है और जो ट्यूटर है वो आपको नहीं दिए जाते हैं और टच स्क्रीन आपको नहीं मिलती है। तो ये चीज़ आपको नहीं दिया जाता है और आपको फोग लैंप जो है प्रोवाइड नहीं किए जाते हैं एक्सटी वेरिएंट में। लेकिन अगर आप मार्केट से फोग लैंप वगैरह खरीदते हैं तो फोग लैंप आपको लगभग तीन हज़ार रुपये में लग जाती है, तो तीन हज़ार में आपको फोग लैंप हो जाती है। एक चीज़ आप नहीं लगवा सकते हैं वो है आपकी स्टीयरिंग में जो कंट्रोल है वो, बाकी सारी चीज़ें आपको लगभग मिल जाती है इस वेरिएंट में। तो मेरे हिसाब से XT variant value for money variant मेरे हिसाब से होती है। चलिए बात करते हैं एक्सजेड वेरिएंट की। तो एक्सजेड वेरिएंट में आपको फोग लैंप मिल जाती है, स्टीयरिंग में कंट्रोल मिल जाते हैं, आपको टच स्क्रीन दी जाती है, लेकिन यहाँ पे आपको पार्किंग कैमरा नहीं दिया जाता है। एसी की बात करें तो आपकी एसी जो है मैनुअल एसी ही आपको यहाँ पे दी जाती है एक्सजेड वेरिएंट में भी। यहाँ पे ओ आर बी एम की बात करें तो वो आपकी फोल्डेबल ओ आर बी एम होती है जो कि इलेक्ट्रिकली होती है, ये एक बढ़िया चीज़ आपको मिलती है।
आपको एक्सजेड वेरिएंट में डिफोगर मिल जाता है, यहाँ पे आपको रियर वाशर भी मिल जाता है। तो ये चीज आपको एक्सजेड वेरिएंट में मिलता है, ले-, लेकिन ये मेरे हिसाब से एक्सजेड वेरिएंट जो है वो वैल्यू फॉर मनी मेरे हिसाब से नहीं होती है, क्योंकि अगर आप एक्सजेड प्लस वेरिएंट को देखें तो वो मेरे हिसाब से एक्सजेड वेरिएंट से ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट बन जाती है। क्योंकि यहाँ पे आप तुलना करें एक्सजेड वेरिएंट की एक्सजेड प्लस वेरिएंट के साथ, तो यहाँ पे आपको प्राइस की सबसे पहले मैं तुलना कर लेता हूँ। तो प्राइस जो है लगभग तीस हजार के आपको अंतर होती है। अभी जो है झारखंड के लगभग मैं प्राइस बता देना चाहता हूँ ऑन रोड, तो यहाँ पे आपको एक्सजेड वेरिएंट के प्राइस जो है वो छः लाख पचास हजार रुपये के आसपास आती है, जबकि एक्सजेड प्लस वेरिएंट की प्राइस जो है छः लाख अस्सी हजार रुपये के आसपास आती है। तो तीस हजार के अंतर आपको होती है और तीस हजार में आपको एक्सजेड प्लस वेरिएंट पे बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपको प्रोवाइड की जाती है। जैसे कि एक्सजेड प्लस वेरिएंट अगर आप खरीदते हैं तो वहाँ पे आपको एलॉय व्हील दिया जाता है, आपको पंद्रह इंच के टायर दिए जाते हैं। ये चीज़ आपको एक्सजेड वेरिएंट से अलग करता है। दूसरी चीज़, अगर आप एक्सजेड प्लस वेरिएंट लेते हैं तो वहाँ पे आपको रियर पार्किंग कैमरा भी प्रोवाइड किया जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। और अगर आप एक्सजेड वेरिएंट छोड़कर एक्सजेड प्लस वेरिएंट लेते हैं तो वहाँ पे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है, यानी कि ऑटोमेटिक एसी आपको दी जाती है। तो ये चीज़ें आपको मिलती है अलग से, जो कि अगर आप देखें तो अगर आप मार्केट के थ्रू भी अगर आप एलॉय व्हील लगवाना चाहते हैं या फिर आप पार्किंग कैमरा लगवाना चाहते हैं तो इसमें आपको जो है लगभग थर्टी हज़ार के आसपास की कॉस्ट जो है वो आ जाती है। तो इस ढंग से मेरे हिसाब से जो है value for money variant XT और एक्सजेड प्लस वेरिएंट ही लगती है। तो मेरे हिसाब से देखा जाए तो टाटा टियागो की सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट जो है, अगर आपकी बजट कम है तो आप एक्सटी वेरिएंट लें, और अगर थोड़ी सी बजट आपकी ज़्यादा है एक्सजेड से तो एक्सजेड प्लस वेरिएंट लें, क्योंकि आपको उसमें सभी चीज़ें दी जाती है, सभी चीज़ें जो है टाटा टियागो की वो आपको मिलती है, जैसे कि एलोई व्हील, पार्किंग कैमरा, उसके बाद आपको एसी के कंट्रोल्स जो हैं वो ऑटोमेटिक आपको मिलते हैं। तो इस ढंग से आपको सारी चीज़ें दी जाती हैं। तो मेरे हिसाब से अगर आप टाटा टियागो लेना चाहते हैं तो आप एक्सटी वेरिएंट लें, और अगर आप थोड़ी सी आपकी बजट जो है वो ज़्यादा है तो आप एक्सजेड प्लस वेरिएंट लें। तो मुझे उम्मीद है कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, और अगर आप टू व्हीलर चलाते हैं तो हेलमेट जरूर लगाएं, और अगर आप फोर व्हीलर चलाते हैं तो सीट बेल्ट जरूर लगाएं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।